हेलो ट्रेडर्स, आज का जो वीडियो है ये एनसीसी का ट्रेड है जिसे कि हमने कल के सेशन में एग्जीक्यूट किया था, बट अपने किसी पर्सनल काम की वजह से हम इसको अपलोड नहीं कर पाए थे। सो इसे हम आज आप लोगों के साथ पब्लिश कर रहे हैं। सो एनसीसी में देखिए कल जब हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था तो इसने अप साइड की तरफ एक मूव दिखाया था जब हमें लगा कि स्टॉप लॉस चला जाएगा। सो प्राइस में देखिए एक ग्रीन, ये तीन ग्रीन कैंडल्स बनी थी और ये जो रनिंग कैंडल है ना ये बहुत अप साइड की तरफ चली गई थी। सो लोअर टाइम फ्रेम पर हमारी फोर्थ रेड कैंडल थी शुरुआत से जब आप काउंट करोगे, और 940 की कैंडल का हाई था, वहाँ तक का हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ था। नौ, दस बजकर दस मिनट पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया था, बट प्राइस ने हमारा स्टॉप लॉस नहीं लिया और एट द एंड वो बिल्कुल नीचे की दिशा में आया और उसने एक अच्छा मूव दिखाया। आज का वीडियो आप देखोगे तो इसमें हमने एनसीसी को किस तरह से एनालिसिस की है ये चीज़ आपको समझ में आ जाएंगी। और आज जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, हालांकि अडानी इंटरप्राइजेस को ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हमने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर सभी लोगों के साथ शेयर किया था। सो कई सारे ब्रोकर्स ने अलाउ किया ट्रेड करने के लिए, किसी ने नहीं किया। <laughs> मेरे ब्रोकर ने भी अलाउ नहीं किया था ट्रेड करने के लिए, सो हम अडानी इंटरप्राइजेस को ट्रेड कर ही नहीं पाए। ये जो ग्रीन वाली कैंडल आप देख रहे हो इसने कल के सेशन में करीब सात साढ़े सात परसेंट का मूव दिखाया, हालांकि इससे ज़्यादा ही है। हमें क्या करना था, आज इतने बड़े मूव का एक रिट्रेसमेंट कैच करना था। एक्सपेक्टेशंस थी कि प्राइस के अंदर आज एक रेड कैंडल फॉर्म होगी। अब प्राइस अगर इतना मूव कर रहा है तो ऐसा भी होगा कि फिर नीचे ना गिरे, ऊपर की तरफ ही चला जाए। अगर ये अप साइड की तरफ जाता तो ये चला जाता, फिर हम इसको ट्रेड नहीं करते। कि किसी भी स्टॉक को आपको शॉर्ट करना है या बाई करना है, अगर मान लीजिए बाई करना हो तो उसके जस्ट अपोजिट सोचो कि अगर इस स्टॉक को नीचे गिरना होता तो किस तरह के प्राइस एक्शंस दिखाता है, कैसा मूव शो करता है। या मान लीजिए आज हमें इसको शॉर्ट करना था तो हम ये देखेंगे कि ये अगर स्टॉक इसको ऊपर जाना होता तो ये किस तरह का मूव दिखाता। जस्ट अपोजिट सोचो उसका, तो आपको कई सारे रिजल्ट्स मिलेंगे। एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है ना, वो पॉइंट ऑफ व्यू धीरे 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 करके आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करने में बड़ी हेल्प कर जाए। अब एनसीसी ने अपना ये वाला स्विंग हाई ब्रेक कर दिया, वॉल्यूम्स भी आई थी, सिंपल सी चीज़ है ना। देखिए इसमें कोई बहुत बड़ा लॉजिक नहीं लगा है। अब जैसे एनसीसी का ये एक अपना लाइफ टाइम हाई है जो स्विंग हमने मार्क किया हुआ है। अब प्राइस एनसीसी नहीं, आप कोई भी स्टॉक उठा लो, यहाँ पर जैसे ही अपना लाइफ टाइम हाई ब्रेक करेगा, क्या होगा ना, एक इसने लाइफ टाइम हाई ब्रेक कर दिया। अब इसके बाद से एक फॉर्मेशन बनी है और वॉल्यूम भी बहुत काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम आई है। आप देखो, देखोगे एनसीसी को तो इसके अंदर बहुत सारी वॉल्यूम आई है और वॉल्यूम के साथ प्राइस ने हमारे लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक कर दिया, उसने एक नया लाइफ टाइम हाई लगा दिया। अब यहाँ से अगर ये पॉजिटिव है तो क्या करना होगा ना, ये या तो अपना कल का हाई है, कल का जो डे हाई रहा है उस लेवल को ब्रेक कर दे, और आज के सेशन में जो भी आपकी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं तो उन कैंडल्स के अकॉर्डिंग जो आपके स्विंग बन रहे हैं उन स्विंग्स को ये फॉर्म कर दे। देखिए ड्राइंग डिलीट हो गई। तो एनसीसी ने क्या किया ना कि जैसे ही अपना ये लाइफ टाइम हाई ब्रेक किया, हमें क्या लगा कि अगर इसे अप साइड की तरफ जाना है तो अपना हाई ब्रेक करेगा और अगर लो की तरफ आना तो ये अपने हाइज को प्रोटेक्ट करेगा। ऊपर की दिशा में जाना है तो ये चला जाए, अदरवाइज अगर ये रिट्रेस होता है, अगर ये रिट्रेस होता है ना तो एनसीसी के अंदर एक अच्छा मूव मिल जाएगा। हालांकि दो नियम है एक ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करने के पीछे, ये दो एडिशनल चीजें हैं। कोई भी स्टॉक अगर आपका प्रीवियस डे में एवरेज मूव से ज्यादा मूव अगर कोई भी स्टॉक दिखा देता है तो हम उसको ट्रेड नहीं करते हैं। आज के सेशन में भी अगर कोई स्टॉक ज्यादा चल चुका है तो उसको ट्रेड नहीं करते हैं। अब ये ज्यादा की क्या परसेंटेज वगैरह होती है लास्ट वीडियोस में हम कई बार आपको बता चुके हैं, तो उसको बार बार हम रिपीट नहीं करेंगे। यहाँ से सिंपली हमारा जो एनसीसी का ट्रेड था वो एक रिट्रेसमेंट था, और ये जो रिट्रेसमेंट है प्राइस ने कल के सेशन में एक ग्रीन कैंडल जैसा भी हमने बताया कि एक बनाई और इस ग्रीन कैंडल ने अपना प्रीवियस एक स्विंग ब्रेक किया और ऑलरेडी ये इस ग्रीन कैंडल से पहले ये स्विंग ही इसका लाइफ टाइम हाई था। एक नया लाइफ टाइम हाई लगा और प्रीवियस जो स्विंग मार्केट ने ब्रेक किया था आज के सेशन में हमने वहां तक का रिट्रेसमेंट और वहीं तक का अपना एक टारगेट लगाया। चीज़ समझ में आ रही ना कि प्राइस ने एक नया लाइफ टाइम हाई लगाया वॉल्यूम के साथ। अब अगर इसको ऊपर की तरफ जाना है तो ये चला जाए, अदरवाइज रिट्रेस होने के चांसेस हमें ज़्यादा लग रहे हैं। और अगर इसको रिट्रेस नहीं होना तो फिर भी प्राइस अपना हाई ब्रेक करेगा, बट इसने हाई ब्रेक नहीं किया, लोज ब्रेक कर दिया। अब देखिए इसको चार्ट पर लाइफ टाइम हाई है ये ग्रीन वाली कैंडल, प्राइस ने अपना ये हाई ब्रेक किया। वॉल्यूम जब आप देखोगे तो वॉल्यूम्स के भी काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट आपको दिखेंगे यहाँ पर, ये देखिए है ना, ये भी वॉल्यूम बनी थी। इसके बाद से प्राइस आपका एक रेंज में रहा, इसने एक मदर कैंडल फॉर्म की, मदर कैंडल के साथ साथ ही आपका स्विंग हाई है और यहाँ पर हो गया इसका ब्रेकआउट। अब अगर प्राइस को अपसाइड की तरफ जाना है तो या तो ये कल का हाई ब्रेक करे और कल के हाई के ब्रेक के साथ साथ में आज का जो स्विंग हाई लगा होगा इंट्राडे का उसे ब्रेक करना होगा, तब ये हमें बुलिश मूव दिखा सकता है। बट आज तो ऐसा इन दोनों में से कुछ भी नहीं हुआ। जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर देखोगे, लोअर टाइम फ्रेम पर आते हैं 9:15 के अंदर इसने कई सारी कैंडल्स फॉर्म की, बट हमारा क्या था कि प्राइस अगर अपनी इस 9:15 को नीचे की दिशा में ब्रेक कर देगा ना तो फिर हम इसको डाउन साइड की तरफ ट्रेड करेंगे। और जो चीज़ अभी हम आपसे बोल रहे हैं कि अगर अप साइड की तरफ जाना है, अगर अप साइड की तरफ जाना है तो ये लोस को प्रोटेक्ट करेगा, और अगर नीचे की तरफ गिरना है तो फिर ये अपने हाइस को प्रोटेक्ट करेगा। तो यहाँ पर देखिए प्राइस मॉर्निंग से जितने भी स्विंग लगा रहे हैं इन सबको ये प्रोटेक्ट कर रहा है। स्विंग्स का मतलब बहुत सिंपल टेक्निक होती है, ये ग्रीन कैंडल है, ये भी ब्रेक नहीं हुई, इसके बाद में फिर से ग्रीन कैंडल, ये भी ब्रेक नहीं हुई। अब यहाँ से प्राइस क्या करे ना, सीधे फिर हमने अपने लोज मार्क कर लिया और प्राइस हमारे इस लो के नीचे स्विंग लगाने लग गया। इसके नीचे फिर इसने कई सारे सपोर्ट्स लिए। हमारी जो अपनी कंफर्मेशंस थी 133.44, अ, फोर जीरो, यहाँ पर देखिए जैसे 6800 का प्रॉफिट चला, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार, 6800 ऑर्डर बुक में देखिए, हम्म, यहाँ पर four thousand, four thousand quantities one three three four zero पर, 13420 पर अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है। और टाइमिंग वगैरह यहाँ पर आप देख सकते हो 10-10 पर ये स्टॉप लॉस भी हमने लगाया था। स्टॉप लॉस जो लगाया था, ये जो ब्लैक वाली कैंडल है ना, जस्ट इस कैंडल के हाई पर अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है। तो प्राइस हालांकि रिट्रेस होकर के अपसाइड की तरफ गया, लगा भी कि अब ये चला जाएगा, मेरा स्टॉप लॉस चला जाएगा, लेकिन फिर से जो 2-3 कैंडल बनी ना उन्होंने काफ़ी अच्छा मूव दिखा दिया और अभी भी हमें ऐसा लग रहा है कि प्राइस स्विंग के नीचे एक अच्छा मूव दिखा देगा। देखिए सारी चीज़ें क्लियर करते चलिए। सबसे पहले हम लोगों ने क्या देखा, डेली टाइम फ्रेम पर किस तरह से एनसीसी को रीड किया कि उसने एक लाइफ टाइम हाई लगाया था और आज के सेशन में हमें इसके अंदर करना था एक रिट्रेसमेंट को कैच। सो यहाँ पर हमने शॉर्ट किया, अगर प्राइस ऊपर जाता तो फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते। ओके, इसी के साथ साथ अब लोअर टाइम फ्रेम पर हमें क्या चीजें दिख रही हैं कि ये हाई लो अगेन हाई, यहाँ पर क्या हुआ, एक ये वाला हाई लगा और एक ये वाला अपना लो लग गया। कल का ये सबसे लास्ट सपोर्ट था, कल मार्केट इस वाले लेवल के नीचे नहीं गई, यहाँ से सीधे अपसाइड की तरफ चली गई, उसने अपना स्विंग लगा दिया, अप में ही जाकर के ये क्लोज हो गई। इसको देखिए, अगर प्राइस हमारी इस वाली स्विंग के ऊपर, जो कल का सबसे लास्ट स्विंग था, ये वाला लगने से पहले कल का जो सबसे लास्ट स्विंग था, अगर प्राइस इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक कर देती तो ये बुलिश हो सकता था। प्राइस ने क्या किया ना, हमारे इस लेवल के नीचे इसने 915 की कैंडल क्रिएट कर दी और इसके बाद में फिर डाउन साइड के मूवमेंट होने लगे। तो समझ रहे हैं ना कि प्राइस अपना ये वाला स्विंग तोड़ रहा है, डेली टाइम फ्रेम पर भी ये वीक है और आज के इंटरडे सेशन के अकॉर्डिंग इसने 915 का लो ब्रेक कर दिया। कोई भी बुलिश सिग्नल्स तो हमें दिख नहीं रहे और किसी भी ट्रेड को अगर आप किसी भी स्टॉक को अगर ट्रेड करना है तो सिंपल सी चीज़ है। अगर इतनी सिंपल सी चीज़ भी आप देख पा रहे हो, समझ पा रहे हो, तो फिर काम फिर ज़्यादा करने के लिए कुछ बचता नहीं है। बहुत सारी चीज़ें आपकी हो चुकी होती हैं पहले ही। इस तरह से अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया हुआ है, स्टॉप लॉस यहाँ पर लगा है एंड टारगेट जो भी हमने आपको बताया कि प्रीवियस जो स्विंग था अपना ये वाला, ये हमारा टारगेट है। तो हमारी एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट क्लोज होने से पहले पहले एक बार ये लेवल इसे टच करना होगा। हालांकि एनसीसी बियरिश नहीं है, फिर से हम बोल रहे हैं हम एक रिट्रेसमेंट कैच कर रहे हैं इस जगह पर आने के बाद में कि एनसीसी वापस वेबसाइट की तरफ। बट आज के सेशन को देख करके लग नहीं रहा है कि आज के सेशन में तो फिलहाल अप में नहीं जाने वाला है, इतना कॉन्फिडेंस हमें है। तो प्राइस अगर नीचे की तरफ आता है तो one three zero point five five, five zero और अगर इस लेवल को नीचे की तरफ तोड़ दिया तो 0.5 या 1% का मूव और दिखा देगा। अभी तो फिलहाल मार्केट बिल्कुल रुकी हुई है एंड प्रॉफिट्स वही 6800 के अराउंड ही चल रहे हैं। फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं, 6800। काफ़ी बारिश हो रही थी कल और किसी अपने काम की वजह से एक इमरजेंसी काम आ गया था, जिस वजह से मैं बाहर की तरफ निकलना पड़ा। तो जो भी एग्जीक्यूशंस थे वो सारे के सारे मॉनिटर कर रहे थे अपने मोबाइल से। हालांकि मौसम बहुत अच्छा था और कल ये एक शॉर्ट वीडियो बना करके हमने अपलोड किया था। तो जैसे प्राइस ने देखिए कुल मिलाकर के जो हमारा मेन टारगेट था प्राइस उस स्विंग तक, जो भी टारगेट हमने आपको बताया पिछली वीडियो में, वो वहाँ तक पहुँचा। बट क्योंकि बाहर थे तो इतना एक्टिवली उसको मॉनिटर नहीं कर पा रहे थे, तो इस वजह से क्या हुआ ना कि मेन टारगेट मिलने के बावजूद भी वहाँ पर हम प्रॉफिट नहीं बुक कर पाए। तो जब हम प्रॉफिट्स अपने बुक करने गए तो जो रनिंग प्राइस हमको मिल रहा था बुक करने का, यहाँ पर आप देखोगे ये तो जब हम ऑर्डर से बाहर निकल रहे थे तब का है। तो यहाँ पर हमने अपने स्टॉप लॉस को कैंसिल कर दिया है एंड जो हमें प्राइस मिला था एग्जीक्यूशन करने, एग्जिट करने के लिए, यहाँ पर देखिए one three zero point seventy five, one three zero point seventy five यहाँ पर सारी क्वान्टिटीज निकल के दी। दस हज़ार छः सौ रुपये का प्रॉफिट था। तो आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म कर रहे हैं। दिन बहुत अच्छा था, हम लोग ट्रैवल कर रहे थे, बारिश हो रही थी, प्रॉफिट चला था, बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस था आज का।